अस्सलामुअलैकुम। आज हम आपके साथ Chicken Pasta Ki bhout he ज़बरदस्त सी recipe share करेंगे। आप इस recipe को try ज़रूर करें, इंशाअल्लाह ये recipe आपको पसंद आएगी। ये हमने 200 ग्राम chicken लिया है, इसको हमने छोटे पीसीज में कट कर लिया है। तो Sabse Pehle हम chicken को merinet कर लेंगे। हाफ़ टी स्पून Kashmeri laal mirch powder, half tea spoon नमक, वन फोर टी स्पून हमने kali mirch ka powder लिया है, half tea spoon ginger paste, half tea spoon garlic paste, half हमने ये Lemon लिया है, इसका हम जूस डाल देंगे, मिला देंगे। Chicken में हमने सभी मसालों को मिला दिया है। अब हम इसको कवर करके आधे घंटे के लिए रख देंगे। देखिए chicken को हमारे रखे हुए लगभग आधा घंटा हो गया है। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। गैस पे हमने ये 4 गिलास पानी को बॉईल करने के लिए रख दिया है। तो Sabse Pehle हम इसमें 1 tea spoon salt डाल देंगे, 1 tea spoon oil डाल देंगे। इससे जो हमारा Pasta है वो चिपकेगा नहीं। एक बाउल भरकर हमने ये Pasta लिया है, इसको डाल देंगे और अब हम इसमें चम्मच चला देंगे। कवर करके अब हम Pasta के गलने तक इसको पका लेंगे। तो Pasta को हम दूसरे चूल्हे पे पकने के लिए रख देंगे। गैस पे हमने एक पैन रखा है, इसमें हमने ये 1 table spoon oil ले लिया है। अब हम इसमें merinet किया हुआ जो chicken है उसको डाल देंगे। पैन को हम कवर कर देंगे और chicken के गलने तक मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। देखिए Pasta जो है हमारा गल गया है, तो इसका पानी हम स्ट्रेन कर लेंगे। यहाँ जो हमने chicken पकने के लिए रखा था इसका जो पानी है वो भी खुशक हो गया है और जो chicken के पीसीज हैं ये भी गल गए हैं। तो अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। सेम पैन में हमने ये 2 table spoon oil ले लिया है। 5 से 6 हमने लहसुन के पीस लिए हैं और 1 इंच अदरक का टुकड़ा, इनको हमने बारीक चॉप कर लिया है। लहसुन और अदरक को 1 मिनट के लिए हम पका लेंगे। एक बड़े साइज़ की हमने प्याज को बारीक चॉप कर लिया है। प्याज को हम ब्राउन नहीं करेंगे, सिर्फ सोटे करेंगे। 2 हरी मिर्चों को भी बारीक कट कर लिया है। एक मीडियम साइज़ की हमने शिमला मिर्च को छोटे पीसीस में कट कर लिया है। एक बड़ा साइज़ का हमने टमाटर लिया था, इसको भी बारीक पीसीस में कट कर लिया है। आप चाहें तो इसकी जगह टोमेटो प्योरी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस टाइम पे आप इसमें सोया सॉस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मगर मैं इसे बिना सोया सॉस के बनाऊंगी। अब हम इसमें कुछ और मसाले ऐड कर देंगे। हाफ़ टी स्पून Kashmeri laal mirch powder, ज़रूरत के हिसाब से नमक डाल देंगे। आधे चम्मच से थोड़ी सी कम हमने kali mirch ka powder लिया है। 1 चम्मच हम इसमें Maggi का मसाला डाल देंगे। इससे जो हमारा Pasta है, Chicken Pasta, इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। आप चाहें तो Kashmeri laal mirch की जगह रेगुलर लाल मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसको कवर करके 3 से 4 मिनट के लिए पका लेंगे मीडियम फ्लेम पे। देखिए 3 से 4 मिनट हो गई हैं। तो अब हम इसमें कुक किया हुआ chicken डाल देंगे।
Pasta डाल देंगे और इन सबको अच्छे से मिला देंगे। अब हम इसमें बारीक कट किया हुआ हरा धनिया डाल देंगे, मिला देंगे। पा, Chicken Pasta को हम एक मिनट के लिए बिल्कुल स्लो फ्लेम पे पका लेंगे कवर करके, और उसके बाद हम इसे डिश आउट करेंगे। आपको हमारी Chicken Pasta Ki recipe पसंद आई हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।